हेलो दोस्तों, आज हम इस वीडियो में देखेंगे कि 9 DECEMBER को निफ्टी ने कैसा मूव दिखाया है और उसके बेसिस पे हम समझने की कोशिश करेंगे कि 10 DECEMBER को निफ्टी कैसा मूव दिखा सकता है और आपको 10 DECEMBER को इंट्राडे ट्रेड क्या लेना है वो भी मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूँ। तो आप इस वीडियो में लास्ट तक बने रहे। सबसे पहले यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर अभी तक आपने हमारा Telegram channel equity2commodity join नहीं किया तो इसको जरूर ज्वाइन कर लें। यहाँ पे आपको मार्केट से रिलेटेड लेटेस्ट न्यूज़ और अपडेट मिलता रहेगा और साथ ही साथ निफ्टी और BANK NIFTY से रिलेटेड कॉल्स भी मिलता रहेगा। अगर हम आज की कॉल्स की बात कर ले तो एग्रेसिव ट्रेडर्स को यहाँ पे हमने बाई करने के लिए बोला था, स्टॉप लॉस रखना था 17,400। ये स्टॉप लॉस आज हमारा हिट हुआ है और आज एग्रेसिव ट्रेडर्स को नुकसान हुआ होगा काफ़ी दिनों बाद। वहीं जो लोग सेफ बाइंग करना चाह रहे होंगे और रेंज के बेसिस पे बाई किए होंगे, हमारा बाइंग रेंज भी आया था जो कि था 17,300 से 400, इसके नीचे निफ्टी आया था और स्टॉप लॉस यहाँ पे काफ़ी नीचे था और जो टारगेट प्राइस था यहाँ पे 17,450 और 17,500, ये टारगेट प्राइस हमारा हिट होता हुआ दिखा था। तो जो रेंज बेस्ड बाइंग किए होंगे उनको यहाँ पे प्रॉफिट मिला होगा और एग्रेसिव ट्रेडर्स को आज यहाँ पे नुकसान उठाना पड़ा होगा क्योंकि स्टॉप लॉस हिट हुआ है और एग्रेसिव ट्रेडर्स के साथ कभी-कभी ऐसा होता है कि उनको लॉस भी उठाना पड़ता है। आप हमारा प्रीवियस रिकॉर्ड उठा के देख सकते हैं जहाँ पे आपको काफ़ी बेहतरीन ट्रैक रिकॉर्ड देखने को मिलेगा। मैं सिर्फ सही कॉल्स नहीं बताता हूँ, जो कॉल्स गलत होता है, स्टॉप लॉस हिट करता है, वो भी मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ ताकि आप लोगों को सही इन्फॉर्मेशन मिल सके। तो यहाँ पे सबसे पहले हम मार्केट ओवरव्यू के ऊपर बात करना चाहेंगे। मार्केट सेंटिमेंट अभी भी आपका निगेटिव साइड की तरफ ही बना हुआ है। कल अगर ये 17,500 के लेवल को होल्ड करता है तो निगेटिव से न्यूट्रल कैटेगरी में डालूंगा, या नहीं तो 17,600 के ऊपर जाएगा तो भी ये निगेटिव से न्यूट्रल कैटेगरी में आता हुआ दिखेगा। ग्लोबल मार्केट सेंटिमेंट की बात करें तो ग्लोबल मार्केट सेंटिमेंट को हमने न्यूट्रल रखा है। क्यों न्यूट्रल रखा है वो मैं आगे आपको एक्सप्लेन करूंगा। एफआईआई सेंटिमेंट न्यूट्रल है क्योंकि एफआईआई की तरफ से बिकवाली कंटिन्यू है और एफएनओ में थोड़ा सा खरीदारी भी किया जा रहा है, इसलिए एफआईआई सेंटिमेंट को यहाँ पे हमने न्यूट्रल रखा है। डीआई सेंटिमेंट आपका पॉजिटिव साइड की तरफ बना हुआ है। वहीं अगर हम निफ्टी के पीसीआर लेवल की बात कर लें तो पीसीआर लेवल 1.26 पे आ गया है, थोड़ा सा हाई जरूर है, तो यहाँ पे थोड़ा बहुत प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल सकता है। एटलीस्ट हम इतना तो बोल सकते हैं कि निफ्टी का पीसीआर लेवल हमें एग्रेसिव बाइंग करने को कंफर्ट नहीं दे रहा, कॉन्फिडेंस नहीं दे रहा है कि हम एग्रेसिव बाई साइड की तरफ जाएं। तो इसके लिए हम एफआईआई डेटा को देखना चाहेंगे। एफआईआई की तरफ से अगर बिकवाली कम हुआ होगा या नहीं तो खरीदारी किया गया होगा तो वहाँ से हमें कॉन्फिडेंस मिलेगा। तो आज एफआईआई डीआई डेटा बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है और एफआईआई डीआई डेटा एनालिसिस का हम वीडियो अलग से अपने चैनल पर अपडेट करते हैं, इसके लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। वहीं अगर हम विक्स की बात करें तो विक्स आज भी लगभग 4% करीब डाउनफॉल मूव दिखा के 16.60 पे आ गया है, तो विक्स थोड़ा सा नीचे जा रहा है, इसके कारण से मार्केट हमारा थोड़ा सा स्टेबल होता हुआ दिखेगा। तो यहाँ पे अब हम निफ्टी के टेक्निकल चार्ट पे आते हैं और सबसे पहले यहाँ पे हम निफ्टी के डेली चार्ट को देखना चाहेंगे। निफ्टी के डेली चार्ट से हमें क्या-क्या संकेत मिल रहे हैं वो मैं आपको बताने जा रहा हूँ।
सबसे पहले हम कैंडल स्टिक के ऊपर बात करना चाहेंगे और अगर आपने कैंडल स्टिक का स्टडी किया होगा, ये कैसा कैंडल स्टिक है वो आपने आइडेंटिफाई कर लिया होगा। अगर आपने ये कैंडल स्टिक आइडेंटिफाई नहीं किया, मैं आपको यहाँ पे एक चीज़ बताना चाहूँगा कि हमारा कैंडल स्टिक के ऊपर एक स्पेशल वीडियो है, ये आप देख सकते हैं, जहाँ पे हमने different type of doji candle stick के बारे में डिस्कस किया था और जो कैंडल वहाँ पे फॉर्म किया वो कैंडल आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये ड्रैगन फ्लाई डोजी है। इसके बारे में डिटेल से स्टडी आप इस वीडियो के जरिए कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो वापस हम चार्ट पे आते हैं और यहाँ पे कौन सा कैंडल का फॉर्मेशन हुआ वो जस्ट अभी आपको मैंने बताया, वो है आपका ड्रैगन फ्लाई डोजी कैंडल और इसको हम लोग पॉजिटिव डोजी कैंडल भी बोलते हैं। ये हमें अच्छा खासा पॉजिटिव हिंट दे रहा, तो कैंडल स्टिक आज हमें पॉजिटिव हिंट दे रहा है। और कल निफ्टी 17,500 के लेवल को फर्स्ट आवर तक होल्ड किए हुए रह जाता है, तो यहाँ पे हम डेफिनेटली निफ्टी को 17,600 करीब जाता हुआ देख सकते हैं। दूसरा एक और चीज़ पॉजिटिव है, वो है आपका मूविंग एवरेज। ये है आपका 20 डे मूविंग एवरेज और निफ्टी आज 20 डे मूविंग एवरेज को ब्रेक करते हुए इसके ऊपर निकला है और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्लोजिंग भी इसके ऊपर दिया है डेली चार्ट में, और वीकली चार्ट में भी आप देख सकते हैं कि ये 20 डे मूविंग एवरेज को ब्रेक करके ऊपर निकला है। तो ये बहुत अच्छी बात है कि 20 डीएमए को ब्रेक करके ऊपर क्लोजिंग दिया है। दूसरा पॉजिटिव फैक्टर ये है। तीसरा पॉजिटिव फैक्टर ये है कि कल जो निफ्टी का हाई था उस हाई को ब्रेक करके ऊपर निकला है और इवन उसके ऊपर भी क्लोजिंग दिया है। चौथा है कि मोस्ट इंपॉर्टेंट ये अपने काफ़ी क्रूशियल और साइकोलॉजिकल लेवल सत्रह पाँच सौ के ऊपर क्लोजिंग दिया है। तो चार पांच पॉजिटिव फैक्टर है जो कि हमें निफ्टी के डेली चार्ट से पता चल रहा है। बाकी डेली चार्ट से और कुछ नहीं है। डायरेक्ट अब हम इसके फाइव मिनट्स के चार्ट पे आते हैं और वहाँ पर मैं आपको बताऊंगा कि यहाँ पे ट्रेडिंग कॉल्स क्या होगा हमारा टेंथ दिसंबर के लिए। अगर हम यहाँ पे निफ्टी के फाइव मिनट्स के चार्ट को देखें तो यहाँ पे एक चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा कि मैं आपको पहले बताया करता था कि फर्स्ट आवर में जो कैंडल स्टिक निफ्टी बनाता है, सपोज that इस तरह कैंडल स्टिक बनाए, यहाँ पे आपको हाई और लो को नोट कर लेना है। लो को ब्रेक करके नीचे आता है तो मैंने आपको क्या बोला था, सेल करना है यानी पुट ऑप्शंस बाई करना है, और हाई को ब्रेक करके ऊपर निकलता है तो यहाँ पे आपको कॉल ऑप्शंस बाई करना है या नहीं तो बाई साइड की तरफ जाना है। आज अगर हम सेम चीज़ फॉलो करते हैं तो यहाँ पे फर्स्ट आवर का हाई ये है और फर्स्ट आवर का लो आपका ये है, यानी फर्स्ट आवर के हाई और लो के बीच में ही पूरे दिन आपका ये ट्रेड करता हुआ दिखा है। तो ऐसे में जिनके पास एक्सपीरियंस नहीं है और लेवल बेस्ड ट्रेडिंग नहीं कर सकते, वो सिंपल सा एक काम कर सकते हैं, इस मार्केट से दूरी बना कर रख सकते हैं, इस मार्केट को अवॉइड कर सकते हैं, क्योंकि इसमें ट्रेड करना बहुत ही मुश्किल होता है। और आज जो एग्रेसिव ट्रेडर्स के लिए हमने ट्रेड दिया था उसका स्टॉप लॉस भी हिट हुआ था। तो कल के लिए क्या ट्रेड होगा उसका अपडेट यहाँ पे बता पाना थोड़ा सा मुश्किल है। उसका अपडेट आपको हमारे Telegram channel equity2commodity पे मिल जाएगा, इसलिए हमारे टेलीग्राम चैनल पे बने रहे। मॉर्निंग में अपडेट आपको वहाँ पे मिल जाएगा मार्केट ओपन होने से पहले। फिर भी यहाँ पे कुछ लेवल बेस्ड ट्रेडिंग कर सकते हैं, वो कौन सा कर सकते हैं चलिए वो मैं आपको बताने जा रहा हूँ। कल अगर निफ्टी 17,500 के लेवल को होल्ड किए हुए रह जाता है तो फिर इस लेवल पे एक कॉल ऑप्शंस बाई किया जा सकता है। टारगेट प्राइस होगा पहला 17,550 का और उसके बाद 17,600, यही दो टारगेट प्राइस होगा। यहाँ पे स्टॉप लॉस आप रख सकते हैं 17,425 का। ये स्टॉप लॉस रख के आप इस टारगेट प्राइस के लिए जा सकते हैं। रिस्क पे आपका 75 पॉइंट जाएगा और रिवॉर्ड आपको यहाँ पे 100 पॉइंट्स का मिलेगा। अगर आपको ये रिस्क रिवॉर्ड रेशियो फेवरेबल लगता है तो यहाँ पे आप ट्रेड ले सकते हैं, नहीं तो आप अवॉइड कर सकते हैं। दूसरा, आज का लोएस्ट पॉइंट नोट कर ले 17,350 या नहीं तो 17,300। इसके आसपास अगर निफ्टी मिलता है तो यहाँ पे एक बार रिस्क लिया जा सकता है, कॉल ऑप्शंस बाई किया जा सकता है। स्टॉप लॉस 17,250, 50 पॉइंट्स का स्टॉप लॉस रखना। टारगेट प्राइस यहाँ पे होगा 17,500 का, यानी यहाँ पे आपका रिस्क पे रहेगा 50 पॉइंट्स और प्रॉफिट आपको मिल सकता है 100 पॉइंट्स का, इवन 100 टू 150 पॉइंट्स का भी प्रॉफिट मिल सकता है। तो ये रिस्क रिवॉर्ड रेशियो फेवरेबल लगता है तो आप यहाँ पे रेंज का वेट कर सकते हैं, उसमें आप बाइंग कर सकते हैं। कल मॉर्निंग में मार्केट का सिचुएशन देख के ये रेंज चेंज भी हो सकता है, तो उसका अपडेट टेलीग्राम चैनल पे मिलेगा। और इसके बेसिस पे ऑप्शंस में क्या ट्रेड लेना वो जस्ट मैं आपको बताने जा रहा हूँ। उससे पहले अगर निफ्टी 17,500 के लेवल को ब्रेक करके नीचे आ जाता है तो यहाँ पे एक पुट ऑप्शंस बाई किया जा सकता है। स्टॉप लॉस जो आज का हाईएस्ट पॉइंट है वो आप रख सकते हैं 17,550 का। यहाँ पे एक पुट ऑप्शंस बाई किया जा सकता है, यानी तो फ्यूचर्स में सेल किया जा सकता है। टारगेट प्राइस होगा आपका 17,400 और 17,375, ये दो टारगेट प्राइस के लिए आप यहाँ पे बिकवाली कर सकते हैं। इसके बेसिस पे ऑप्शंस में ट्रेड कौन सा लेना, चलिए वो मैं आपको बताने जा रहा हूँ। अगर आपका एग्जिस्टिंग लॉन्ग पोजीशंस है तो यहाँ पे आप 17,325 के स्टॉप लॉस साथ उसको होल्ड कर सकते हैं। एग्जिस्टिंग शॉर्ट पोजीशंस है तो यहाँ पे आप 17,575 के स्टॉप लॉस साथ आप उसको होल्ड कर सकते हैं। 10 दिसंबर को ट्रेडिंग कॉल कौन सा रहेगा? अगर निफ्टी 17,500 के लेवल को सस्टेन करता है और इसके ऊपर टिक जाता है तो यहाँ पे आप 17,600 कॉल ऑप्शंस में बाइंग कर सकते हैं 90 टू 110 के बीच में। स्टॉप लॉस 45 का रख सकते हैं। टारगेट प्राइस पहला होगा 150, दूसरा 175, तीसरा 200 और चौथा 225। तो इन सारे टारगेट प्राइस के लिए आप 17,600 के कॉल ऑप्शंस में बाइंग कर सकते हैं। अगर निफ्टी 17,500 के नीचे ही रह जाता है तो यहाँ पे आप 17,400 के पुट ऑप्शंस में बाइंग कर सकते हैं 80 टू 100 के बीच में। स्टॉप लॉस 40 का रख सकते हैं। टारगेट प्राइस पहला होगा 150, दूसरा 175, तीसरा 200, चौथा 225। ये दो ऑप्शंस में ट्रेड आप ले सकते हैं टेंथ दिसंबर को। तो यहाँ पे अब हम निफ्टी के ऑप्शन चेन के ऊपर बात करते हैं और ये जो कॉन्ट्रैक्ट है आपका 16 दिसंबर का, क्योंकि 9 दिसंबर वाला कॉन्ट्रैक्ट एक्सपायर हो चुका है और आज निफ्टी स्लाइटली पॉजिटिव में क्लोजिंग दिया है। यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट लेवल है 17,500। ऑप्शन चेन तो पूरा मैच्योर नहीं हुआ, फिर भी जो अवेलेबल डाटा है उसके बेसिस पे मैं आपको बता रहा हूँ। नेक और ब्रेक लेवल है 17,500 का। कल अगर निफ्टी इस लेवल को सस्टेन कर लेता है फर्स्ट 60 मिनट या फिर फर्स्ट 1 आवर, तो फिर आप यहाँ पे 17,600 तक का लेवल ईजिली देख सकते हैं। लेकिन कल अगर ये लेवल को सस्टेन नहीं कर पाता और इसके नीचे आ जाता है तो कल आप 17,400 का भी लेवल ईजिली देख सकते हैं निफ्टी में, जैसे आज यहाँ पे हमें देखने को मिला था। 17,500 का लेवल नेक और ब्रेक लेवल क्यों है? क्योंकि यहाँ पे कॉल में 21 लाख के करीब ओपन इंटरेस्ट है और पुट में भी लगभग उतना ही 21 लाख के करीब ओपन इंटरेस्ट है। मतलब कॉल और पुट दोनों तरफ लगभग बराबर ही ओपन इंटरेस्ट है, इसलिए ये नेक और ब्रेक लेवल है और कल आपको इन्हीं लेवल पे सबसे ज़्यादा ध्यान बना के रखना पड़ेगा। रेजिस्टेंस लेवल सत्रह छः सौ के लेवल पे देखने को मिलेगा, सपोर्ट लेवल सत्रह चार सौ के लेवल पे देखने को मिलेगा। बाकी ऑप्शन चेन डेटा से ज़्यादा कुछ समझ में नहीं आ रहा, ज़्यादा कुछ डेटा है नहीं यहाँ पे। वहीं अगर हम ग्लोबल मार्केट की बात कर लें तो यूएस मार्केट आपका स्लाइटली पॉजिटिव में दिख रहा है। आज इसका मूव कैसा रहता है उस पर आपको नजर बना के रखना पड़ेगा। यूरोपियन मार्केट आपका कंप्लीटली न्यूट्रल हिंट दे रहा है, कहीं पे पॉजिटिव कहीं पे निगेटिव दिख रहा है। वहीं अगर हम एशियन मार्केट की बात करें तो एशियन मार्केट आपको मोस्टली पॉजिटिव साइड की तरफ ही दिख रहा है। तो आज आपको यूएस मार्केट पे नज़र बना के रखना पड़ेगा। यूएस मार्केट अगर पॉजिटिव रहता है तो हमारा मार्केट का सेंटिमेंट पॉजिटिव होगा और यूएस मार्केट अगर निगेटिव रहता है तो हमारा global market sentiment negative side की तरफ होता है। इसलिए यहाँ पे हमने ग्लोबल मार्केट सेंटिमेंट को अभी न्यूट्रल कैटेगरी में रखा। यूएस मार्केट का मूव देख के आप इसको पॉजिटिव या निगेटिव कैटेगरी में डाल सकते हैं। सो दैट्स ऑल फ्रेंड्स, उम्मीद करते हैं कि आपको हमारा nifty analysis वाला वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है लाइक करके हमें इनकरेज करें और अपने फ्रेंड के साथ भी इसको शेयर कर सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन दबाना ना भूलें। So that's all friends, thanks for watching.